हेलो दोस्तों, मैं हूँ आशीष और ऐसी कई चीज़ें हैं जिन्हें हम सोचते हैं कि उसे कोई भी कर सकता है, पर अगर आप दुनिया भर के अन्य ज़्यादातर लोगों की तरह एक आम इंसान हैं तो जो चीज़ें हम अभी आपको दिखाने जा रहे हैं उन्हें आप चाहे कितना भी ट्राई करो पर वो आपसे नहीं होगा। हमारा शरीर कुछ इसी तरह बना है कि ऐसी कुछ चीज़ें हैं जिन्हें करना हमारे लिए लगभग impossible है। आप देखने जा रहे हैं पाँच ऐसे काम जो आप अपने शरीर के साथ नहीं कर सकते। हाँ, अगर आप इनमें से कोई भी काम कर पाते हैं तो आप अपने आप को कोई आम इंसान तो बिल्कुल भी ना समझे। साथ ही साथ इनमें से कुछ चीज़ों को करने का तरीका भी हम आपको बताने वाले हैं, जिससे आप अपने दोस्तों को इम्प्रेस कर पाएंगे। एक आईब्रो को उठाना। आईब्रो को उठाने की एबिलिटी इवोल्यूशनरी ट्रेट है। हमारे पूर्वज बंदर अपने आईब्रो को उस वक्त उठाते थे जब उन्हें किसी खतरे का एहसास होता था। हालांकि हम में से काफ़ी लोग अपने एक आईब्रो को नहीं उठा पाते हैं, लेकिन सच में इसे सीखना काफ़ी आसान है। आप अपने एक हाथ से अपने एक साइड के आईब्रो को पकड़ लें ताकि वो अपनी जगह से न हिले और दूसरे हाथ से दूसरे साइड के आईब्रो को ऊपर उठा लें। इसी चीज़ को आप शीशे के सामने प्रैक्टिस करते रहें, जिससे आपको आपके आईब्रोज के मांसपेशियों पर कंट्रोल मिल जाएगा और फिर आप भी अपने एक साइड के आईब्रो को आसानी से ऊपर उठा पाएंगे। ध्यान रखिए, मांसपेशियों पर कंट्रोल पाने के लिए आपको कुछ दिनों तक प्रैक्टिस करना पड़ेगा। और हाँ, आप यहाँ वोट करके बताइएगा ज़रूर कि क्या आप खुद से अपनी एक आईब्रो को उठा पाते हैं या नहीं। और इसी तरह आगे आपको दिखाए गए हर काम के बाद वोट करने का ऑप्शन मिलेगा, जहां आप वोट करके ये बता सकते हैं कि क्या आप वो अनोखा काम कर पाते हैं या नहीं। अपने कोहनी को अपनी जीभ से छूना। हम सभी जानते हैं कि निन्यानवे प्रतिशत लोग अपनी जीभ से अपनी कोहनी को नहीं छू सकते हैं। आप भी अभी ट्राई करके देख सकते हैं। इस काम को काफ़ी कम लोग ही कर पाते हैं। इसके बावजूद कुछ लोगों के लिए अपनी जीभ से अपनी कोहनी को छूना आसान काम है। Guinness book of world record को रोज लगभग पांच ऐसे लोगों के क्लेम्स आते हैं जो अपने आप को स्पेशल मानते हैं, क्योंकि वो अपनी जीभ से अपनी कोहनी को छू पाते हैं। क्या आप उनमें से एक हैं? यहाँ वोट करें। अपने कान को हिलाना। काफ़ी कम लोग ही खुद से अपने कान को बिना छुए हिला सकते हैं और हाल ही में वैज्ञानिकों ने ऐसा होने के पीछे का कारण भी ढूंढ लिया है। चेहरे पर मौजूद बाकी मांसपेशियों के विपरीत कान के मांसपेशियों का अपना एक्सेसरी न्यूक्लियस होता है। एक्सेसरी न्यूक्लियस हमारे दिमाग में मौजूद मांसपेशियों के फंक्शन का कंट्रोल एरिया होता है। बाकी जानवरों की तुलना में, खास करके चमगादड़ और बिल्ली की तुलना में इंसानों में एक्सेसरी न्यूक्लियस छोटा होता है। अगर आप उन लोगों में से एक हैं जो अपने कान को बिना छुए नहीं हिला सकते हैं तो हमारे पास आपके लिए कुछ टिप्स है। जिस तरह हमने आईब्रोज के साथ किया था, बिल्कुल वैसे ही सबसे पहले हमें कान को हिलाने वाले मसल को खोजना है। ऐसा करने के बाद आप अपने दांत को दिखाते हुए पूरा मुंह फैलाकर हंसने की कोशिश करें, जिससे आप नोटिस करेंगे कि आपका कान अपने आप थोड़ा ऊपर की तरफ उठ रहा है। इन्हीं स्टेप्स को अगर आप लगातार करते हैं तो आप भी अपने कानों की मांसपेशियों पर अपना कंट्रोल कर पाएंगे और जल्द ही बिना छुए अपने कानों को हिला पाएंगे। क्या आप अपने कानों को बिना छुए हिला सकते हैं? आप यहाँ वोट कर सकते हैं।
अपनी जीभ से नाक को छूना। अपनी जीभ से नाक को छूने की एबिलिटी जेनेटिक होती है, यानी जो लोग ऐसा कर पाते हैं उन्हें ऐसा कर पाने की क्षमता उनके माता-पिता से मिलती है। दुनिया भर के सिर्फ 10% लोग ही ये काम कर पाते हैं। अगर आप उन लकी लोगों में से एक हैं जो अपनी जीभ से नाक को छूने की क्षमता रखते हैं लेकिन आपको ये पता ही नहीं है, तो ये जानने में हम आपकी मदद करेंगे। सबसे पहले आप अपनी जीभ को निकाल कर उसकी टिप को एक पॉइंट जैसा बनाएं। ऐसा करने के बाद आप अपने ऊपर की लिप से अपने ऊपर के दांतों को कवर कर लें। अब आप अपने निचले लिप की मदद से अपने जीभ को अपनी नाक की तरफ मोड़ने की कोशिश करें। ध्यान रखें, ये काम सारे लोग नहीं कर सकते, फिर भी एक बार कोशिश करके देखें और यहाँ वोट करके बताएं कि क्या आपसे ये हो पाया या नहीं। टंग रोलिंग यानी जीभ को घुमाना। एक थ्योरी के मुताबिक ये माना जाता है कि जुबान को घुमाने की एबिलिटी जेनेटिक होती है। थ्योरी के मुताबिक आपके शरीर में अगर एक खास प्रकार की डोमिनेंट जीन हुई तो ही आप टंग रोलिंग कर सकते हैं। हालांकि हाल में की गई शोध में ये पता चला है कि टंग रोलिंग के लिए न सिर्फ जेनेटिक फैक्टर बल्कि इन्वायरमेंटल फैक्टर्स भी जिम्मेवार होते हैं। तो आप क्या हैं? क्या आप डोमिनेंट हैं? क्या आप अपनी जीभ को अपने मुंह के अंदर मोड़ सकते हैं? आप नीचे कमेंट में बताएं कि क्या आप इनमें से कोई भी काम को कर पाते हैं या नहीं, और अगर हाँ तो वो कौन सा काम है जो आपको एक खास इंसान बनाता है जो भीड़ से अलग है। video को लाइक करके इसे अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर ज़रूर करें। आपका इस video को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।